ਵਿਦਿਆਰਥੀ Abhijay Singh Khehra ਨੂੰ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਅਰਥ ਸਾਇੰਸ ਓਲੰਪੀਆਡ ਦੋ ਹਜ਼ਾਰ ਬਾਈ ਵਿੱਚ ਗੋਲਡ ਜਿੱਤਣ ਤੇ ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਵਿਗਿਆਨ ਮੰਤਰਾਲਿਆ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਵਿਗਿਆਨ ਓਲੰਪੀਆਡ ਦੋ ਹਜ਼ਾਰ ਬਾਈ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਇਸ ਸਾਲ ਪੱਚੀ ਤੋਂ ਇਕੱਤੀ ਅਗਸਤ ਤੱਕ ਇਟਲੀ ਵਿੱਚ ਵਰਚੁਅਲ ਮੋਡ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪ੍ਰਤੀਯੋਗਿਤਾ ਵਿੱਚ ਅਠੱਤੀ ਦੇਸ਼ਾਂ ਨੇ ਭਾਗ ਲਿਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਹਰੇਕ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਅੱਠ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। Jalandhar ਤੋਂ ਗਿਆਰ੍ਹਵੀਂ ਜਮਾਤ ਦੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ Abhijay Singh Khehra ਨੇ Jalandhar Punjab ਤੋਂ ਟੀਮ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਉਹ Punjab ਤੋਂ ਇਕਲੌਤੇ ਅਜਿਹੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਹਨ ਜੋ ਇਸ ਮੁਕਾਮ ਤੱਕ ਪੁੱਜੇ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ Gold Medal ਜਿੱਤ ਕੇ Punjab ਅਤੇ ਭਾਰਤ ਦਾ ਨਾਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਚਮਕਾਇਆ ਹੈ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਡਾਕਟਰ Rashmi Vij ਨੇ Abhijay Singh Khehra ਨੂੰ ਇਸ ਸਫਲਤਾ ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਅਤੇ ਉਸ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਵਧਾਈ ਦਿੱਤੀ ਹੈ।
आज आप सबके साथ ये शेयर करना चाहती हूँ कि हमारे स्कूल का एक होनहार विद्यार्थी Abhijay Singh Khehra, उसने ना सिर्फ अपने स्कूल का, शहर का, बल्कि पूरे Punjab का नाम रोशन किया है, क्योंकि उसने हाल ही में एक international olympiad, international earth science olympiad को क्वालिफाई किया और अपनी कंट्री को टीम इंडिया में रिप्रेजेंट किया। सो, ये आ, हर साल एग्ज़ाम किया जाता है और इस आ, इसने क्लास दसवीं के बाद इस एग्ज़ाम को दिया और तीन हज़ार बच्चों में से इसका तीसरा रैंक आया और फिर ये आठ बच्चों के टीम में सेलेक्ट हुआ। चेन्नई में एक नेशनल कैंप लगा जिसमें कि इन बच्चों को तैयारी कराई गई उस ओलंपियाड में इंडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो वहाँ पर भी इसका तीसरा रैंक आया। ये बहुत ही हार्दिक खुशी की बात थी हमारे लिए। और फिर इसको चूज़ किया गया उन चार बच्चों की टीम में इंडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए। फाइनल जो इंटरनेशनल ओलंपियाड इटली में होना था वो कोविड करके ऑनलाइन हुआ, तो बैंगलोर से में ये सब बच्चे मिले। उससे पहले इन्हें प्रोजेक्ट दिया गया था अर्थ के ऊपर कोई ना कोई अपनी रिसर्च बेस्ड प्रोजेक्ट प्रेजेंट करने का, जिसको कि इसने बहुत अच्छे से निभाया अपने बाकी टीममेट्स के साथ मिलकर। और वहाँ पर भी इसकी टीम बना दी गई इंटरनेशनल बच्चों के साथ, जहाँ पर उनको दो दिन में उस रिसर्च का रिजल्ट को प्रेजेंट करना था। तो इनको अपने जो इन्होंने इंडिया में किया था उसमें Gold Medal और जो इंटरनेशनल बच्चों के साथ किया उसमें सिल्वर मेडल मिला। इसी और बहुत ही खुशी है कि ये इंटरनेशनल लेवल पर भी रैंक हासिल कर पाया, फर्स्ट और सेकंड Gold Medal और सिल्वर मेडल जीता। और मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज ने सोलह सितंबर को इन्हें वहाँ बुलाकर ऑनर किया और कैश प्राइज़ दिया। और स्कूल भी इन्हें एनुअल डे पर ऑनर करेगा, डी जी पी साहब से ऑनर करवाएगा आ, सभी की पक्ष में, क्योंकि इन्होंने स्कूल को बहुत नाम रोशन किया है। और मैं एक प्राउड प्रिंसिपल, एक पूरे स्वाभिमान के साथ कह सकती हूँ कि अभिजय हमारे स्कूल का एक है कि होनहार उभरता हुआ साइंटिस्ट है और ये और बच्चों के लिए एक रोल मॉडल की तरह बना है कि कोर साइंसेज में काम करना चाहिए, इंटरेस्ट लेना चाहिए और अपने एनवायरनमेंट को और अपनी अर्थ को सेव करने के लिए प्रयास करना चाहिए। धन्यवाद।
नाइन्थ में मैंने ये ओलंपियाड देने का सोचा एंड नाइन्थ में because of Covid ये कैंसिल हो गया। सो, मुझे ये ओलंपियाड टेंथ में देना पड़ा, जिसमें इस ओलंपियाड में मेरा थर्ड रैंक आया और मुझे चेन्नई में कैंप में सिलेक्ट हुआ मैं। वर्चुअल कैंप में मैं वहाँ से कैंप वर्चुअल हुआ एंड अराउंड टू वीक्स के बाद उन्होंने एक फिर से टेस्ट लिया जिसमें हमें प्रेजेंटेशन देनी थी, जिसमें उन्होंने एट Student को सिलेक्ट किया जिसमें मैं थर्ड था। उसके बाद इन्होंने टीम इंडिया को कंप्राइज किया ऑफ एट स्टूडेंट्स, जिसमें से चार चार की दो टीम्स बनी। एक टीम को लीड मैं कर रहा था एंड उस टीम से आ, मैंने सैम्पल्स कलेक्ट किए फ्रॉम Punjab, राजस्थान एंड उड़ीसा। इस इन एरिया से सैम्पल कलेक्ट करके हमने उसे स्कूल में ही एनालाइज किया। स्कूल से हमें परमिशन लेके उन्होंने लैब का एक्सेस दे दिया था। यहीं पे हमने इसको एनालाइज किया एंड वो प्रोजेक्ट इटली में जो होने वाला था ओलंपियाड, वहाँ गया। इस प्रोजेक्ट में मेरे को Gold Medal मिला एंड जो दूसरा प्रोजेक्ट हमें उसी इवेंट के ड्यूरिंग बाकी फॉरेन Student से जो इंटरेक्ट करके एक दो दिन में एक प्रेजेंटेशन देनी थी, उसमें मेरा सिल्वर मेडल आया। तो इसके बाद उन्होंने ये मेडल्स हमें प्रेजेंट किए and Ministry of Earth Sciences ने भी हमें बुलाया था ऑनर करने।
जो आपकी जनरेशन के बच्चे हैं उनको क्या एडवाइस देना चाहोगे इसके बारे में?
मैं कहना चाहूँगा कि हमें जो टेंथ के बाद हो जाता है कि जे ई और नीट में सिर्फ फोकस देना है, हमें किसी और ओलंपियाड पे नहीं देना, उसे थोड़ा हटना चाहिए। Because इस ओलंपियाड से हो सकता है आपको लगे कि डायरेक्टली कोई बेनिफिट नहीं है, बट जो एक्सपोजर आपको मिलता है एंड जो एक्स्ट्रा नॉलेज है, नॉलेज आपको कहीं ना कहीं आपके चाहे जे ई में भी आप जाओ या नीट में, हर जगह काम ही आए।
अच्छा सर, आप आप जो नॉर्मली जो Student होते हैं आप जैसे टीनेजर, उनको ज़्यादातर गेम्स में या स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट होता है, आपको साइंस में कैसे इंटरेस्ट हो गया?
आ, नहीं, इंटरेस्ट की बात होती है, जैसे ऐसा नहीं है कि मैं भी वो नहीं करता। हर हर टीनेजर का होता है कि वो कोई ना कोई उसको एक हॉबी चाहिए।
जी
तो मेरा ऐसा था कि मेरे को बचपन से ही कुछ एक साइंस की बुक होती थी मेरे पास, तो मुझे बड़ा इंटरेस्ट था वो पढ़ने में।
जी जी।
तो ऐसे करते करते मतलब मैं फिर काफ़ी फिज़िक्स भी पढ़ी मैंने एंड लॉकडाउन फिर लगा, फिर हम घर पे ही रहते थे तो मेरे पास बस यही होता था करने के लिए। एंड उसके बाद धीरे धीरे ऐसे इंटरेस्ट बना और आज फिर ओलंपियाड में भी
जो लैब आप स्कूल की लैब मोस्टली यूज़ करते हैं, कहीं घर में या कहीं आउटडोर वगैरह कोई लैब है आपकी पर्सनल लैब कोई?
लैब हमने स्कूल की लैब यूज़ की। नहीं, हमने स्कूल की लैब यूज़ की।
स्कूल की लैब से ही आपने पूरा कुछ सीखा?
है?
स्कूल की लैब से ही आपने सारे एक्सपेरिमेंट्स किए?
हाँ, हमने जो भी एनालाइज करना था उसका वो हमने स्कूल की लैब से किया।
जो जो सैंपल है वो कहाँ कहाँ से कलेक्ट किए हैं?
सैंपल हमने Jalandhar से कलेक्ट किए, एक नाडा साहिब से, कोटा से और भुवनेश्वर से।
इस ओलंपियाड में भाग लेने के लिए कोई एज, कोई रिक्वायरमेंट होती है कि नहीं?
हाँ, इसकी एज रिक्वायरमेंट होती है कि टेंथ से लेकर प्लस वन के बीच में होना चाहिए।